हेलो, स्वागत है आपका free education यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है वैशाली लोधी और दोस्तों आज के इस वीडियो लेक्चर में हम करंट अफेयर्स से कवर करने वाले हैं सभी पुरस्कार और सम्मान के लिए। इस टॉपिक से बनने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट हंड्रेड क्वेश्चन को हम इस वीडियो लेक्चर में कवर करेंगे। पुरस्कार और सम्मान, इस टॉपिक में हम सभी स्पोर्ट्स अवार्ड को डिस्कस करेंगे, फिल्म अवार्ड को डिस्कस करेंगे या फिर किसी संस्था के द्वारा दिए गए और राज्यसभा के द्वारा दिए गए विशेष अवार्ड को डिस्कस करेंगे। दोस्तों अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को बिना स्किप किए हमारे साथ लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि इस टॉपिक से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को मैंने इस वीडियो लेक्चर में कवर किया है। चलिए शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। और यहाँ पर मैं आपके लिए बता देना चाहती हूँ कि लास्ट में आप सभी के लिए एक चैलेंजिंग क्वेश्चन भी रखा गया है, जिसका आंसर आप सभी को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देना है। चलिए शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। और नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी दो हज़ार तेईस में आयोजित इकहत्तरवीं मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता का खिताब किसने जीता? दोस्तों इकहत्तरवीं मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता इसको जनवरी दो हज़ार तेईस में आयोजित किया गया। इसको दिसंबर दो हज़ार बाईस में आयोजित किया जाना था, लेकिन दिसंबर में फीफा वर्ल्ड कप होने के कारण इसको जनवरी दो हज़ार तेईस में आयोजित किया गया है। और इकहत्तरवीं मिस यूनिवर्स जो है ये बन गई है यू एस ए की R Bonnie Gabriel. C option बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा ये कहाँ की है, ये अमेरिका से बिलोंग करती हैं और ये इकहत्तरवीं मिस यूनिवर्स बन गई है। इससे पहले की जो सत्तरवीं मिस यूनिवर्स थी हरनाज कौर संधू अपने भारत देश से बिलोंग करती हैं और जो हरनाज कौर संधू है इन्होंने आर बोनी ग्रेबियल को ताज पहनाया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वर्ष दो हज़ार बाईस के लिए एकलव्य पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? दोस्तों दो हज़ार बाईस के लिए दिया गया है एकलव्य पुरस्कार, लेकिन कब दिया गया? जनवरी दो हज़ार तेईस में दिया गया है। किसे दिया गया है? तो स्वस्ति सिंह के लिए। D option is the right answer. Swasti Singh जो है ये साइकिलिस्ट हैं और इनको ये जो पुरस्कार है युवा खेल प्रतिभाओं को प्रोत्साहित करने के लिए प्रदान किया गया है। Next question, FIFA World Cup दो हज़ार बाईस का खिताब किस देश ने जीता? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फीफा वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस का जो खिताब है ये जीता है अर्जेंटीना देश ने। B option is the right answer. FIFA World Cup का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो कतर देश में इसका आयोजन किया गया। इस वर्ष कौन सा संस्करण था? तो दो हज़ार बाईस में ये इसका बाईसवां ही संस्करण था और अर्जेंटीना जो देश है इसने फ्रांस देश की टीम को हराकर फीफा वर्ल्ड कप का खिताब अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेटा इंडिया ने वर्ष दो हज़ार बाईस के लिए पर्सन ऑफ the year के खिताब से किसे सम्मानित किया? दोस्तों पेटा ये क्या है? तो पशुओं के अधिकार के लिए लड़ने वाला एक अमेरिकी संगठन है।
इसने दो हज़ार बाईस के लिए पर्सन ऑफ the year जो है ये चुना है सोनाक्षी सिन्हा के लिए। C option is the right answer. Sonakshi Sinha कौन है? तो आप सभी जानते हैं ये भारतीय अभिनेत्री हैं और इनको पेटा इंडिया ने पर्सन ऑफ the year के खिताब से सम्मानित किया है। दो हज़ार इक्कीस के लिए किसे चुना था? तो अभिनेत्री आलिया भट्ट के लिए चुना था। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले मैं आप सभी के लिए एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ देना चाहती हूँ। हमारे चैनल की करंट अफेयर्स की e-Book जो है ये लॉन्च हो चुकी है। अगर आप पूरे साल के करंट अफेयर्स को पढ़ना चाहते हैं या फिर Topic wise current affairs को पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी e-Book को अभी बाय कर सकते हैं। ये जो e-Book है इसमें आपके लिए जनवरी दो हज़ार बाईस से लेकर दिसंबर दो हज़ार बाईस यानी कि पूरे साल का करंट अफेयर्स प्रोवाइड किया जा रहा है। इसी के साथ में अगर हम बात करते हैं Topic wise current affairs की, तो आपको एक ही e-Book में साठ से ज़्यादा Topic wise current affairs दिए जा रहे हैं। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपको पाँच हज़ार से ज़्यादा डिटेल एम सी क्यू जो है विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में इस e-Book में प्रोवाइड किए जा रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं अभी जो परीक्षाएं हो रही हैं उनमें पिछले दो सालों का करंट अफेयर्स पूछा जा रहा है। तो आपके लिए यहीं पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है हमारी द्विवार्षिकांक करंट अफेयर्स की e-Book की। उस e-Book में आपके लिए जनवरी दो हज़ार इक्कीस से लेकर दिसंबर दो हज़ार बाईस तक का यानी कि पूरे दो साल का करंट अफेयर्स प्रोवाइड किया जा रहा है। अगर आप एक साल के करंट अफेयर्स की e-Book को बाय करना चाहते हैं तो आप इस e-Book को बाय कर सकते हैं और पिछले दो सालों का करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी द्विवार्षिकांक करंट अफेयर्स की e-Book को अभी बाय कर लें। दोनों e-Book जो है आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल साबित होंगी। बहुत से बच्चों ने इन e-Book को बाय किया है और अपने रिव्यू जो है ये भी वहीं पर जो कमेंट सेक्शन है उसमें कमेंट किए हैं, बताया है कि e-Book उनके एग्जाम के लिए कितनी ज़्यादा हेल्पफुल रही है, कितने सारे क्वेश्चन यानी कि मोस्टली क्वेश्चन जो है वो इन e-Book में से ही पूछे गए हैं। तो इन e-Book की जो लिंक है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप हमसे पढ़ते हैं, आप हमसे जुड़े हुए हैं, इसीलिए हम चाहते हैं कि आप जल्दी से जल्दी सिलेक्शन लें और इसीलिए इस e-Book को अभी बाय कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी दो हज़ार तेईस में किसे असम राज्य का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार असम वैभव से सम्मानित किया गया? दोस्तों जनवरी दो हज़ार तेईस में असम का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जो है असम वैभव ये दिया गया है डॉक्टर तपन सेकिया के लिए। B option is the right answer. जो डॉक्टर तपन सेकिया हैं उनको ये पुरस्कार कैंसर देखभाल के क्षेत्र में प्रदान किया गया है। दो हज़ार बाईस में किसे दिया गया था? तो उद्योगपति रतन टाटा के लिए ये पुरस्कार दिया गया था, इसको भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंग्रेजी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दो हज़ार बाईस की विजेता कौन है? दोस्तों साहित्य अकादमी पुरस्कार अभी हाल ही में वितरित किए गए हैं जनवरी दो हज़ार तेईस में। अंग्रेजी भाषा के लिए ये जो पुरस्कार है ये दिया गया है अनुराधा रॉय के लिए। B option is the right answer. जो अनुराधा रॉय है इनका एक फेमस उपन्यास है all the lives we never lived, इसके लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार अंग्रेजी भाषा के लिए प्रदान किया गया है।
साहित्य अकादमी पुरस्कार काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनसे एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में क्रिएट होगा। साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है ये हमारे संविधान में आठवीं अनुसूची में शामिल बाईस भाषाओं, इनके अलावा राजस्थानी और अंग्रेजी यानी कि कुल मिलाकर चौबीस भाषाओं के लिए दिया जाता है। ये फैक्ट कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ है, इसको आप याद रखेंगे। लेकिन हमें चौबीस भाषाओं के लिए याद नहीं करना है, हमें सिर्फ हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत और उर्दू इन चार भाषाओं के लिए याद रखना है। हिंदी भाषा के लिए ये जो पुरस्कार है ये दिया गया है बद्री नारायण के लिए, इनकी कविता संग्रह है तुमड़ी के शब्द, इसके लिए। अंग्रेजी भाषा के लिए दिया गया अनुराधा रॉय के लिए, इनका उपन्यास है All the Lives We Never Lived. Sanskrit भाषा के लिए जनार्दन प्रसाद पांडे को दिया गया है कविता मणिदीप माणिक्यम के लिए, और उर्दू भाषा के लिए अनीश अशफाक के लिए दिया गया है, इनका एक फेमस उपन्यास है ख्वाब साराब, इसके लिए ये इनको पुरस्कार प्रदान किया गया है। चारों के लिए आपको याद रखना है, एग्जाम में क्वेश्चन कहीं से भी क्रिएट किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रणजी ट्रॉफी दो हज़ार बाईस का खिताब किसने जीता? रणजी ट्रॉफी दो हज़ार बाईस में जो हुई है ये इसका सतासीवां संस्करण था और ये जो खिताब है पहली बार जीता है मध्य प्रदेश की टीम ने। A option is the right answer. Next question है, जनवरी दो हज़ार तेईस में किस देश के राष्ट्रपति को प्रवासी भारतीय सम्मान दो हज़ार तेईस से सम्मानित किया गया? दोस्तों प्रवासी भारतीय सम्मान दो हज़ार तेईस जो है ये बहुत सारे व्यक्तियों को दिए गए, लेकिन एक देश के राष्ट्रपति को ये सम्मान दिया गया है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो याद रखिएगा जनवरी दो हज़ार तेईस में जो गुआना के राष्ट्रपति हैं इनका क्या नाम है? तो इनका नाम है मोहम्मद इरफान अली। क्या नाम है? मोहम्मद इरफान अली है इनका नाम और इनको प्रवासी भारतीय सम्मान दो हज़ार तेईस से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश की टीम ने ब्लाइंड टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप दो हज़ार बाईस जीता? दोस्तों ब्लाइंड टी ट्वेंटी क्रिकेट ये जीता है अपने देश भारत ने। ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जो भारत है इसने बांग्लादेश की टीम को हराकर ये जो खिताब है ये अपने नाम किया है। याद रखिएगा दो हज़ार बाईस में इसका कौन सा संस्करण था? तो तीसरा संस्करण था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आई सी सी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप दो हज़ार बाईस का खिताब किसने जीता? ये जीता है दोस्तों इंग्लैंड की टीम ने पाकिस्तान को पांच विकेट से हराकर। तो सी ऑप्शन जो है इंग्लैंड, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा उपविजेता टीम रही है पाकिस्तान और कितने विकेट से हराया है? तो पांच विकेट से हराया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दो हज़ार बाईस कितने व्यक्तियों को प्रदान किए जाने का निर्णय लिया गया है? दोस्तों दो हज़ार बाईस के जो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार है ये चार लोगों को दिए जाएंगे। बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ये चार लोग कौन कौन से हैं? तो कंबोडिया मनोचिकित्सक हैं सोथियारा चिम, जापानी नेत्र रोग विशेषज्ञ हैं तदाशी हतोरी, फिलीपींस के बाल रोग विशेषज्ञ बर्नाडेट मैड्रिड और फ्रांसीसी पर्यावरण कार्यकर्ता हैं गैरी वेनचेंगी। इन चारों को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दो हज़ार बाईस जो है ये प्रदान किया जाएगा। ये जो पुरस्कार है याद रखिएगा उन्नीस सौ सत्तावन से इसकी शुरुआत की गई थी। फिलीपींस के सातवें राष्ट्रपति थे रेमन मैग्सेसे, इनकी स्मृति में ये पुरस्कार प्रदान किया जाता है।
क्वेश्चन पूछा जाता है कि रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति कौन थे? तो ये थे विनोबा भावे और इनको वर्ष उन्नीस सौ अंठावन में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्रदान किया गया था। ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, I P L दो हज़ार बाईस का खिताब किस टीम ने जीता? I P L दो हज़ार बाईस ये जो खिताब है ये जीता है गुजरात टाइटंस ने। यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। Next question, cricket Asia cup दो हज़ार बाईस का खिताब किस देश की टीम ने जीता? क्रिकेट एशिया कप दोस्तों ये जीता है श्रीलंका ने। B option is the right answer. जो श्रीलंका की टीम है इसने पाकिस्तान को हराकर क्रिकेट एशिया कप दो हज़ार बाईस का खिताब जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, FIFA under seventeen women's world cup दो हज़ार बाईस किसने जीता है? FIFA under seventeen women's world cup दो हज़ार बाईस ये जीता है स्पेन देश की टीम ने। B option is the right answer. Next question, Missus World दो हज़ार बाईस का खिताब किस भारतीय ने जीता? मिसेस वर्ल्ड दो हज़ार बाईस ये बनी है Sargam Kaushal. A option is the right answer. Next question, किस भारतीय लेखिका को अंतर्राष्ट्रीय बुकर प्राइज दो हज़ार बाईस से सम्मानित किया गया? दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय बुकर प्राइज दो हज़ार बाईस ये दिया गया है गीतांजलि श्री के लिए। बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जो गीतांजलि श्री हैं इनका फेमस उपन्यास है, इसका नाम है रेत समाधि और इसी उपन्यास के लिए इनको अंतर्राष्ट्रीय बुकर प्राइज दो हज़ार बाईस से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहीं पर हम डिस्कस करेंगे। इसमें पूछा गया है कि बुकर प्राइज दो हज़ार बाईस किसने जीता। इससे पहले हमने बात की थी इंटरनेशनल बुकर प्राइज की, अब हम बात कर रहे हैं बुकर प्राइज किसे दिया गया है। तो ये दिया गया है शेहान करुणा तिलक के लिए। बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जो शेहान करुणा तिलक हैं ये श्रीलंका के लेखक हैं और इनको इनके उपन्यास the seven moons of Ali Almeida इसके लिए ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। Next question, pro kabaddi league दो हज़ार बाईस का खिताब किस टीम ने जीता? दोस्तों ये खिताब जीता है जयपुर पिंक पैंथर्स ने। सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार किसे दिया गया है? ये दिया गया है नरेंद्र मोदी के लिए। A option is the right answer. दोस्तों लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार, आपको पता है कि हमारे देश की फेमस सिंगर थी लता मंगेशकर, इनका हाल ही में निधन हो गया। तो इनके और इनके पिता दीनानाथ मंगेशकर के सम्मान में और स्मृति में लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार की शुरुआत की गई। ये जो पुरस्कार है प्रतिवर्ष उस व्यक्ति को दिया जाएगा जिसने राष्ट्र और उसके लोगों के लिए योगदान दिया है। इस वर्ष ये जो पुरस्कार है ये सबसे पहले प्रधानमंत्री मोदी जी के लिए दिया गया। इसके अलावा किस किस को दिया गया ये आपको याद रखना है, यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में क्रिएट किए जाएंगे। तो प्रधान मोदी के अलावा गायक राहुल देशपांडे, अभिनेत्री आशा पारेख, अभिनेता जैकी श्रॉफ, और एक चैरिटी ट्रस्ट है जिसका नाम है मुंबई टिफिन सप्लायर, इसको भी ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। तो आपको ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत के अठहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? राइट आंसर है Kaustav Chatterjee, option number C. जो कौस्तव चटर्जी हैं ये कोलकाता राज्य से बिलोंग करते हैं। याद रखिएगा, इससे पहले सतहत्तरवें नंबर के ग्रैंड मास्टर कौन बने थे? तो ये बने थे आदित्य मित्तल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ की संसद ने तनुजा नेश्री को आयुर्वेद रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया? दोस्तों तनुजा नेश्री जो है इनको ब्रिटेन की संसद ने आयुर्वेद रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय को ग्रीन ऑस्कर के नाम से प्रसिद्ध व्हीटले पुरस्कार दो हज़ार बाईस प्रदान किया गया? दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि व्हीटले पुरस्कार जिसे ग्रीन ऑस्कर के नाम से जाना जाता है ये किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है चारुदत्त मिश्रा को। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। और चारुदत्त मिश्रा जो है ये भारतीय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैडमिंटन टूर्नामेंट थॉमस कप दो हज़ार बाईस का खिताब किसने जीता? थॉमस कप ये जो खिताब है पहली बार जीता है अपने देश भारत की टीम ने। क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैडमिंटन टूर्नामेंट ऊबर कप दो हज़ार बाईस का खिताब किसने जीता? दोस्तों जिस प्रकार से बैडमिंटन टूर्नामेंट थॉमस कप जो है ये पुरुषों के लिए आयोजित किया जाता है, उसी प्रकार से महिलाओं के लिए ऊबर कप का आयोजन किया जाता है। ऊबर कप का जो खिताब है ये जीता है दक्षिण कोरिया की टीम ने। सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो हज़ार बाईस में किसे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ये जो पुरस्कार है दिया गया है शरद कमल अचंता के लिए। सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, महिला ओ डी आई विश्व कप दो हज़ार बाईस का खिताब किसने जीता? दोस्तों ये जो खिताब है ये जीता है ऑस्ट्रेलिया की टीम ने। सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो न्यूजीलैंड देश में आयोजन किया गया था और वर्ष दो हज़ार बाईस में ये इसका बारहवां संस्करण था। किसने जीता है ये खिताब? तो ऑस्ट्रेलिया देश की टीम ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के निजात अभियान को अंतर्राष्ट्रीय आई ए सी पी पुरस्कार दो हज़ार बाईस प्रदान किया गया? अंतर्राष्ट्रीय आई ए सी पी पुरस्कार दो हज़ार बाईस ये दिया गया है निजात अभियान के लिए और ये जो अभियान है इसको छत्तीसगढ़ पुलिस के द्वारा चलाया गया। ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जो छत्तीसगढ़ की पुलिस है इसने नशीली दवाओं और अवैध शराब विरोधी अभियान को शुरू किया और इसके लिए अंतर्राष्ट्रीय आई ए सी पी पुरस्कार प्रदान किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next question, hockey tournament Sultan Johor cup दो हज़ार बाईस का खिताब किसने जीता? ये जो खिताब है ये जीता है अपने देश भारत ने। B option is the right answer. इस वर्ष कौन सा संस्करण था सुल्तान जौहर कप का? तो दसवां संस्करण था। आयोजन कहाँ पर किया गया? तो मलेशिया देश में इसका आयोजन किया गया है और ये खिताब किसने जीता? तो अपने देश भारत ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, ईरानी कप दो हज़ार बाईस का खिताब किस टीम ने जीता? दोस्तों ये जीता है शेष भारत की टीम ने। बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ईरानी कप इसका संबंध किस खेल से है? तो इसका संबंध जो है ये क्रिकेट से है और किसने जीता है? तो शेष भारत की टीम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आई सी सी अंडर नाइनटीन क्रिकेट विश्व कप दो हज़ार बाईस का खिताब किस देश ने जीता है? आई सी सी अंडर नाइनटीन क्रिकेट विश्व कप का जो खिताब है ये जीता है अपने देश भारत ने। ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दो हज़ार बाईस के विजेता का नाम बताइए। शांति के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार दो हज़ार बाईस में बेलारूस के एलन वलियात्स्की के लिए, रूस का मानवाधिकार संगठन है मेमोरियल संगठन और यूक्रेन का मानवाधिकार संगठन है इसका नाम है सिविल लिबर्टी संगठन, इन तीनों के लिए दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है रसायन के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार, तो ये दिया गया है अमेरिका के वैज्ञानिक कैरोलिन वर्टोजी के लिए। अमेरिका के एक और वैज्ञानिक हैं, इनका नाम है वेरी शार्पलेस, और डेनमार्क के वैज्ञानिक मार्टिन मेंडलर, इन सभी के लिए दिया गया है। उपर्युक्त डी जो है ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? तो दोस्तों भौतिकी के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार जो है इन तीनों वैज्ञानिक को दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे अमेरिका के सर्वोच्च सम्मान लीजन ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया? अमेरिका का सर्वोच्च सम्मान है लीजन ऑफ मेरिट, इससे सम्मानित किया गया है अपने देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के लिए। सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसी सीरीज में नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भूटान का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार नगदल पेलगी खोरलो से किसे सम्मानित किया गया? दोस्तों ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये जो पुरस्कार है भूटान का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है और ये भी नरेंद्र मोदी जी के लिए दिया गया है। ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय शास्त्रीय गायिका को नवंबर दो हज़ार बाईस में फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान Chevalier de la Ordre des Arts et des से सम्मानित किया गया? दोस्तों ये जो सम्मान है फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान है और ये दिया गया है अरुणा साई राम के लिए। डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। Next question, World Press Photo of the year दो हज़ार बाईस का पुरस्कार किसने जीता? ये पुरस्कार जीता है एम्बर ब्रैकिन ने। बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केरल सरकार के प्रतिष्ठित एजू थाचन पुरस्कार दो हज़ार बाईस के लिए किसे चुना गया? एजू थाचन पुरस्कार दो हज़ार बाईस ये किसे दिया गया है? तो दोस्तों ये जो पुरस्कार है ये दिया गया है सेतु के लिए। C option is the right answer. Next question, संतावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो ये जो पुरस्कार है दोस्तों ये दिया गया है दामोदर मावजो को। B option is the right answer. Jnanpith पुरस्कार, ये जो पुरस्कार है भारत का सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान है जो साहित्य में उत्कृष्ट योगदान के लिए लेखकों को प्रदान किया जाता है। आपको याद रखना है ये जो पुरस्कार है किसे दिया जाता है? तो राइटर्स यानी कि जो लेखक होते हैं उनको प्रदान किया जाता है। इसकी स्थापना कब की गई थी? तो उन्नीस सौ इकसठ में की गई थी और पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है ये मलयालम लेखक जी शंकर कुरूप को प्रदान किया गया था। यहीं पर हम जान लेते हैं कि छप्पनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया था। तो छप्पनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है दो हज़ार इक्कीस के लिए, लेकिन कब दिया गया? दो हज़ार बाईस में। किसे प्रदान किया गया है? तो ये दिया गया है नीलमणि फूकन जूरियर के लिए। C option is the right answer. Next question है, इकतीसवां सरस्वती सम्मान किसे प्रदान किया गया? इकतीसवां सरस्वती सम्मान ये दिया गया है प्रोफेसर रामदरश मिश्र के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे पहले बांग्ला अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? दोस्तों पहला बांग्ला अकादमी पुरस्कार है, इसीलिए क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये जो पुरस्कार है ये दिया गया है पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के लिए। जो ममता बनर्जी है इनकी एक पुस्तक है, इसका नाम है कविता बिटान। क्या नाम है? कविता बिटान इस पुस्तक का नाम है और इसी पुस्तक के लिए इनको पहला बांग्ला अकादमी पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार के द्वारा सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार दो हज़ार बाईस के लिए किसे चुना गया? ये जो पुरस्कार है ये दिया गया है प्रोफेसर विनोद शर्मा के लिए। D option is the right answer. Next question, हाल ही में भारत के किस टाइगर रिजर्व को टी एक्स टू पुरस्कार प्रदान किया गया? टी एक्स टू पुरस्कार ये बाघों की संख्या में दोगुनी वृद्धि के लिए दिया जाता है। किसे दिया गया है? तो सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को दिया गया। A option is the right answer. Next question, हाल ही में सातवां स्वामीनाथन पुरस्कार किसे दिया गया? सातवां स्वामीनाथन पुरस्कार ये दिया गया है वी प्रणीव राव के लिए। A option is the right answer. Next question है, हाल ही में किसे परम विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया? दोस्तों परम विशिष्ट सेवा पदक ये दिया गया है भारतीय खिलाड़ी हैं, भाला फेंक खिलाड़ी हैं, इनका नाम है नीरज चोपड़ा, इनको ये पदक प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार दो हज़ार बाईस से किसे सम्मानित किया गया? ये जो पुरस्कार है ये दिया गया है अभिनेत्री हर्षाली मल्होत्रा के लिए। D option is the right answer. आप सभी ने बजरंगी भाईजान मूवी देखी होगी, उसमें मुन्नी का जो रोल है ये इन्होंने यानी कि हर्षाली मल्होत्रा ने ही प्ले किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे टेम्पलटन पुरस्कार दो हज़ार बाईस से सम्मानित किया गया? टेम्पलटन पुरस्कार दो हज़ार बाईस ये किसे दिया गया है? तो ये पुरस्कार जो है ये दिया गया है फ्रैंक विल्जे के लिए। बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दो हज़ार बाईस के विजेता का नाम बताइए। हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं इस क्वेश्चन का आंसर, आप जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। साहित्य अकादमी पुरस्कार दो हज़ार बाईस ये दिया गया है बद्री नारायण के लिए। इनकी कविता है तुमड़ी के शब्द। क्या नाम है? तुमड़ी के शब्द, और इसी के लिए इनको ये जो पुरस्कार है ये प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुरून ग्लोबल पाँच सौ मूल्यवान कंपनियों की सूची दो हज़ार बाईस के अनुसार भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी बनी है? दोस्तों भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी जो है ये बनी है Reliance Industries Limited. D option is the right answer. Next question है, हाल ही में किस बॉलीवुड अभिनेत्री को टाइम हंड्रेड इम्पैक्ट अवार्ड दो हज़ार बाईस से सम्मानित किया गया? टाइम हंड्रेड इम्पैक्ट दो हज़ार बाईस ये दिया गया है अभिनेत्री दीपिका पादुकोण के लिए। C option is the right answer. Next question, Kalinga Ratna Samman दो हज़ार इक्कीस से किसे सम्मानित किया गया है? दोस्तों ये जो पुरस्कार है ये दिया गया है विश्वभूषण हरिचंद्रन के लिए। B option is the right answer. जो विश्वभूषण हरिचंद्रन है आप सभी जानते होंगे ये वर्तमान में आंध्र प्रदेश के राज्यपाल यानी कि गवर्नर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार दो हज़ार बाईस से किसे सम्मानित किया गया? दोस्तों केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार इसको कर्नाटक सरकार के द्वारा इसी साल स्थापित किया गया। पहला पुरस्कार है, इसीलिए क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
ये जो अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार है ये प्रकाश पादुकोण, एस एम कृष्णा और एन नारायण मूर्ति, इन तीनों के लिए दिया गया है। उपर्युक्त सभी डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा एस एम कृष्णा जो है ये कौन है? तो ये कर्नाटक के पूर्व में मुख्यमंत्री रह चुके हैं, यानी कि सी एम रह चुके हैं। एन नारायण मूर्ति जो है ये इन्फोसिस के संस्थापक हैं। और बात करें प्रकाश पादुकोण की तो ये पूर्व के बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। इन तीनों को ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महिला फिक्शन पुरस्कार दो हज़ार बाईस किसने जीता? दोस्तों ये जो पुरस्कार है ये जीता है रूथ ओजेकी ने। A option is the right answer. जो रूथ ओजेकी हैं ये अमेरिकी कनाडाई लेखक हैं और इनको इनके उपन्यास the book of form and emptiness के लिए ये पुरस्कार दिया गया है। उपन्यास भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया का सर्वश्रेष्ठ नर्स पुरस्कार, इसका नाम क्या है? गार्जियन ग्लोबल नर्सिंग अवार्ड, ये किसने जीता है? तो दोस्तों ये जो अवार्ड है ये जीता है अन्ना कावले दुबा ने। B option is the right answer. Next question, Rafael Nadal दो हज़ार बाईस में किस टेनिस ग्रैंड स्लैम के विजेता रहे हैं? दोस्तों राफेल नडाल इन्होंने दो हज़ार बाईस का ऑस्ट्रेलियन ओपन और फ्रेंच ओपन दोनों में पुरुष एकल का खिताब जीता है, इसीलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों, ये हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात हुई है टेनिस ग्रैंड स्लैम की, तो हम आपको बता दें एक साल में चार टेनिस ग्रैंड स्लैम आयोजित किए जाते हैं। इनमें से पुरुष एकल और महिला एकल का जो खिताब है किसने जीता, यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में क्रिएट किए जाते हैं। तो याद रखिएगा ऑस्ट्रेलियन ओपन में पुरुष एकल का खिताब राफेल नडाल ने जीता और फ्रेंच ओपन में भी पुरुष एकल का जो खिताब है ये राफेल नडाल ने ही जीता है। महिला एकल का जो खिताब है ऑस्ट्रेलियन ओपन ये जीता है एशले बार्टी ने। फ्रेंच ओपन में महिला एकल का जो खिताब है ईगा स्विस्टेक ने जीता है। और बात करते हैं विंबलडन ओपन की, तो नोवाक जोकोविच ने पुरुष एकल का और एलिना रिबाकिना जो है इन्होंने महिला एकल का खिताब जीता है। यू एस ओपन की बात करते हैं तो कार्लोस अल्कारेज इन्होंने पुरुष एकल का और ईगा स्विस्टेक जो है इन्होंने महिला एकल का खिताब जीता है। याद रखिएगा जो ईगा स्विस्टेक है इन्होंने यू एस ओपन और फ्रेंच ओपन दोनों में महिला एकल का खिताब जीता है। इससे एक क्वेश्चन क्रिएट होता है, आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे लद्दाख के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया? लद्दाख का सर्वोच्च नागरिक सम्मान ये दिया गया है दलाई लामा के लिए। D option is the right answer. Next question, Bharat के किस शहर ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड दो हज़ार बाईस जीता? वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड दो हज़ार बाईस ये जीता है हैदराबाद शहर ने। C option is the right answer. और याद रखिएगा जो हैदराबाद है ये भारत का इकलौता शहर है जिसने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड दो हज़ार बाईस को जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय को नेपाल के जनरल मानद पद से सम्मानित किया गया? दोस्तों नेपाल का जनरल मानद पद ये दिया गया है मनोज पांडे के लिए। A option is the right answer. Next question है, Dada Saheb Phalke international film award दो हज़ार बाईस में best film of the year का अवार्ड किसे दिया गया? दोस्तों D P I F F award जो है इनमें best film of the year का अवार्ड दिया गया है पुष्पा the rise movie के लिए। B option is the right answer. अब बात करें इस फिल्म फेस्टिवल की, तो इसका जो आयोजन है ये मुंबई में फरवरी दो हज़ार बाईस में किया गया था। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार रणवीर सिंह के लिए दिया गया था फिल्म तिरासी के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार ये किसे दिया गया? तो ये जो पुरस्कार है दोस्तों ये दिया गया कृति सेनन के लिए। और बात करें किस मूवी के लिए, तो इनको मिमी मूवी के लिए ये पुरस्कार दिया गया। और बेस्ट डायरेक्टर का जो अवार्ड है ये टेम्पल अटैक मूवी के लिए केन घोष के लिए दिया गया है। ये सभी अवार्ड आपको याद रखने हैं, कहीं से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में क्रिएट किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे परम विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया? ये जो क्वेश्चन है रिपीट हो गया है, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देना है। परम विशिष्ट सेवा पदक ये दिया गया है नीरज चोपड़ा के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई ट्रैक चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय साइकिलिस्ट कौन बने हैं? दोस्तों इनका नाम है Rolando Singh. C option is the right answer. और याद रखिएगा ये एशियन ट्रैक चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईफा अवार्ड दो हज़ार बाईस में best film of the year का अवार्ड किस फिल्म को दिया गया? Best film of the year का जो अवार्ड है ये आईफा अवार्ड में शेरशाह मूवी के लिए दिया गया है। A option is the right answer. बात करते हैं आईफा अवार्ड की, तो आईफा का फुल फॉर्म होता है International Indian Film Academy Award. दो हज़ार बाईस के विनर्स की फुल लिस्ट को हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया शेरशाह के लिए। बेस्ट डायरेक्टर का जो अवार्ड है ये शेरशाह मूवी के लिए विष्णुवर्धन के लिए दिया गया है। बात करते हैं बेस्ट एक्टर का जो अवार्ड है ये किसे दिया गया, तो सरदार ऊधम मूवी के लिए विक्की कौशल के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस का जो अवार्ड है ये मिमी मूवी के लिए कृति सेनन के लिए दिया गया। बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर ये दिया गया है पंकज त्रिपाठी के लिए और बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस ये दिया गया है साई तामनकार के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौरानवे ऑस्कर अवार्ड दो हज़ार बाईस में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे मिला? जितने भी फिल्म अवार्ड हैं इनसे एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में क्रिएट होता है। अगर आप इसी प्रकार से जितने भी फिल्म अवार्ड हैं इन सभी को एक ही जगह पर पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी ई बुक को अभी बाय कर लें। ई बुक की लिंक जो है ये इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए मिल जाएगी। वहीं पर आपके लिए एक व्हाट्सअप नंबर भी प्रोवाइड किया गया है। अगर आपको कोई भी क्वारी होती है, ई बुक को बाय करने में कोई भी दिक्कत परेशानी आती है तो वहीं पर आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और इसी प्रकार के पूरे साल के Topic wise current affairs को अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो इस ई बुक को जल्दी से बाय कर लें। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, चौरानवे ऑस्कर अवार्ड दो हज़ार बाईस में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे मिला? तो ये जो अवार्ड है ये दिया गया है कोडा मूवी के लिए। ये जो मूवी है इसके निर्देशक कौन है? तो सियान हेडर है, इनको भी आपको याद रखना है। अब ऑस्कर अवार्ड, इनमें बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया कोडा मूवी के लिए। बेस्ट डायरेक्टर का जो अवार्ड है ये जेन कैंपियन के लिए दिया गया है। बेस्ट एक्टर का अवार्ड ये किसे दिया गया? Will Smith के लिए। और बेस्ट एक्ट्रेस का जो अवार्ड है ये जेसिका चेस्टन के लिए दिया गया है। Next question, Formula One race Dutch Grand Prix दो हज़ार बाईस का खिताब किसने जीता? दोस्तों Formula One race Dutch Grand Prix दो हज़ार बाईस का जो खिताब है ये जीता है नीदरलैंड के रेसर मैक्स वेरस्टापेन ने। C option is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल दो हज़ार बाईस के लिए भारत में पहला स्वर्ण पदक किसने जीता? दोस्तों कॉमनवेल्थ गेम की बात हो रही है और इसमें भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक यानी कि गोल्ड मेडल जो है ये जीता है वेट लिफ्टर मीराबाई चानू ने। जो मीराबाई चानू है इन्होंने उनचास किलोग्राम भार वर्ग स्पर्धा में कुल दो सौ एक किलोग्राम भार वजन उठाकर भारत के लिए पहला गोल्ड मेडल जो है ये जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रित्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार दो हज़ार बाईस किसने जीता? प्रित्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार दो हज़ार बाईस ये जीता है देई विदे फ्रांसिस केरो ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी डब्ल्यू एफ विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने? ये बने हैं Kidambi Srikanth. C option is the right answer. Next question, साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दो हज़ार बाईस की विजेता का नाम बताइए। साहित्य के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार दो हज़ार बाईस में दिया गया है एनी एर्नॉक्स के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे मरणोपरांत कर्नाटक रत्न सम्मान से सम्मानित किया जाएगा? दोस्तों कर्नाटक रत्न सम्मान जो है ये दिया गया है पुनीत राजकुमार के लिए। B option is the right answer. Next question, किस नेता को लिबर्टी मेडल दो हज़ार बाईस से सम्मानित किया गया? लिबर्टी मेडल दोस्तों ये अमेरिका का प्रतिष्ठित सम्मान है और दो हज़ार बाईस में जो वोलोदिमीर जेलेंस्की हैं, यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं, इनको इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इसी सीरीज में नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की को विंस्टन चर्चिल लीडरशिप अवार्ड दिया गया है? दोस्तों ये जो अवार्ड है ये वोलोदिमीर जेलेंस्की के लिए दिया गया। अभी हमने डिस्कस किया ये किस देश के राष्ट्रपति हैं, तो ये यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसको शरणार्थियों के स्वागत के प्रयास के लिए यूनेस्को शांति पुरस्कार प्रदान किया गया? यूनेस्को शांति पुरस्कार ये दिया गया है एंजेला मार्केल के लिए। ये कौन है? तो ये जर्मनी की पूर्व चांसलर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में इकतीसवें व्यास सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? इकतीसवां व्यास सम्मान ये दिया गया है डॉक्टर असगर वजाहत के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड ये दिया मिर्जा और अफरोज शाह इन दोनों को दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी उपरोक्त तो दोनों, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शास्त्र रामानुजन पुरस्कार दो हज़ार बाईस के लिए किसे चुना गया? शास्त्र रामानुजन पुरस्कार दो हज़ार बाईस ये दिया गया है यून किंग टेंग के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गणित के ब्रेक थ्रू पुरस्कार दो हज़ार तेईस से किसे सम्मानित किया गया? दोस्तों जो ब्रेक थ्रू पुरस्कार है ये गणित के क्षेत्र में दिया जाता है। दो हज़ार तेईस में ये पुरस्कार किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है डेनियल स्टीपमैन के लिए। A option is the right answer. Next question है, हाल ही में किसे एबेल पुरस्कार दो हज़ार बाईस से सम्मानित किया गया?
एबेल पुरस्कार ये दिया गया है अमेरिकी गणितज्ञ हैं डेनिस सुलिवन, इनको। B option is the right answer. Next question है, हाल ही में कौशल विकास योजना में उत्कृष्टता के लिए सर्वश्रेष्ठ जिला के रूप में किस जिले को चुना गया? इसका सही आंसर हो जाएगा option number A Rajkot. Rajkot जिला कहाँ पर है? तो ये गुजरात में है और इसको कौशल विकास योजना में उत्कृष्टता के लिए सर्वश्रेष्ठ जिला चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने संयुक्त राष्ट्र विश्व शिखर सम्मेलन में सर्वश्रेष्ठ परियोजना पुरस्कार जीता है? दोस्तों ये जो पुरस्कार है ये जीता है मेघालय राज्य ने। A option is the right answer. Next question है, हाल ही में नेताजी पुरस्कार दो हज़ार बाईस किसे दिया गया? क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि नेताजी पुरस्कार जो है दोस्तों ये दिया गया शिंजो आबे के लिए। A option is the right answer. और शिंजो आबे ये कौन है? तो ये जापान के पूर्व प्रधानमंत्री हैं जिनकी अभी हाल ही में हत्या कर दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे इंडियन स्पोर्ट्समैन अवार्ड दो हज़ार बाईस से सम्मानित किया गया? इंडियन स्पोर्ट्समैन अवार्ड दो हज़ार बाईस ये दिया गया है कार्तिकेय शर्मा के लिए। Next question, Stockholm Diamond League दो हज़ार बाईस में नीरज चोपड़ा ने कौन सा मेडल जीता? दोस्तों पहली बार स्टॉकहोम डायमंड लीग में जो नीरज चोपड़ा हैं इन्होंने जीता है silver medal. C option is the right answer. Next question है, छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल दो हज़ार बाईस किस राज्य में आयोजित हुआ? छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल जो है इनका आयोजन किया गया गुजरात में। A option is the right answer. और दोस्तों याद रखिएगा पहली बार जो राष्ट्रीय खेल है इनका आयोजन गुजरात राज्य में किया गया। सबसे ज़्यादा किस सबसे ज़्यादा जो पदक हैं ये किसने जीते हैं? तो ये जीते हैं महाराष्ट्र में। लेकिन पदक तालिका में शीर्ष पर कौन है? तो सर्वश्रेष्ठ की टीम है, क्योंकि सर्वश्रेष्ठ की टीम जो है इसने सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल जीते हैं। कितने गोल्ड मेडल? तो इकसठ गोल्ड मेडल जीते हैं और ये टॉप पर रही है। अगर आपसे पूछा जाए ये सबसे ज़्यादा पदक किसने जीते हैं तो ये जीते हैं महाराष्ट्र की टीम ने, कुल एक सौ चालीस पदक जीते हैं। महिला क्रिकेट एशिया कप दो हज़ार बाईस का खिताब किसने जीता? महिला क्रिकेट एशिया कप दो हज़ार बाईस इसका खिताब जीता है अपने देश भारत ने। A option is the right answer. जो भारत है इसने श्रीलंका की टीम को हराकर ये खिताब अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में संपन्न उन्नीसवें दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय ओपन ग्रैंड मास्टर शतरंज टूर्नामेंट दो हज़ार बाईस का खिताब किसने जीता? दोस्तों ये जो खिताब है ये जीता है अपने देश के अर्जुन एरिगेसी ने। C option is the right answer. Next question है, भारत के छिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने? दोस्तों दो हज़ार बाईस में भारत के जो छिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर हैं ये बने Pranav Anand. C option is the right answer. यहीं पर हम जान लेते हैं कि भारत के सतहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने, ये बने Aditya Mittal. A option is the right answer. Next question है, एशियाई महाद्वीपीय शतरंज चैंपियनशिप दो हज़ार बाईस के ओपन वर्ग में एशियाई चैंपियन कौन बना?
तो दोस्तों ये बने हैं R Praggnanandhaa. C option is the right answer. Next question है, क्रिकेट से संबंधित ट्रॉफी दिलीप ट्रॉफी दो हज़ार बाईस का खिताब किसने जीता? दिलीप ट्रॉफी, इसका संबंध किस खेल से है? तो क्रिकेट से है। इसका जो खिताब है ये जीता है पश्चिमी क्षेत्र ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईरानी कप दो हज़ार बाईस का खिताब किस टीम ने जीता? ईरानी कप दो हज़ार बाईस ये जो खिताब है ये जीता है शेष भारत की टीम ने। B option is the right answer. Next question, एशियाई महाद्वीपीय शतरंज चैंपियनशिप दो हज़ार बाईस की महिला वर्ग में एशियाई चैंपियन कौन बना? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, P V Nandita. जो पीवी नंदिता है ये महिला वर्ग में एशियाई चैंपियन बनी है। पुरुष वर्ग में एशियाई चैंपियन कौन बना? तो हमने अभी डिस्कस किया था, ये बने हैं आर प्रज्ञानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, FIFA under seventeen women's world cup दो हज़ार बाईस किसने जीता है? इसको जीता है स्पेन देश की टीम ने। B option is the right answer. जो स्पेन है इसने कोलंबिया को किसने से हराया है? तो कोलंबिया को एक जीरो से हराकर FIFA under seventeen women's world cup दो हज़ार बाईस जीत लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौबीसवें ग्रीष्मकालीन बधिर ओलंपिक दो हज़ार बाईस की पदक तालिका में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? तो दोस्तों ग्रीष्मकालीन ओलंपिक बधिर जो हुए हैं दो हज़ार बाईस में, इसकी पदक तालिका में शीर्ष पर रहा है यूक्रेन देश। A option is the right answer. जो यूक्रेन है इसने एक सौ अड़तीस पदक जीते। भारत की स्थिति क्या रही है? तो भारत जो है इसने कुल सत्रह पदक जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप दो हज़ार बाईस की पदक तालिका में शीर्ष स्थान किस देश का रहा है? ये जो चैंपियनशिप है इसकी पदक तालिका में शीर्ष पर रहा है जापान देश। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ये जो कुश्ती चैंपियनशिप हुई थी इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? तो मंगोलिया की राजधानी उलान बटोल में इसका आयोजन किया गया। दो हज़ार बाईस में कौन सा संस्करण था? तो पैंतीसवां संस्करण था। और इसमें बात करते हैं अपने देश भारत की, तो भारत जो है ये सत्रह पदक के साथ में पांचवें स्थान पर रहा है। और शीर्ष पर कौन सा देश रहा है? तो ये रहा है जापान देश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संपन्न नौवीं राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप दो हज़ार बाईस का खिताब किसने जीता? ये खिताब जीता है लद्दाख राज्य ने, सॉरी लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश ने। सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, महिला हॉकी एशियाई कप दो हज़ार बाईस का खिताब किसने जीता? महिला हॉकी एशिया कप दो हज़ार बाईस इसका खिताब भी जीता है जापान ने। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेविस कप दो हज़ार बाईस का खिताब किसने जीता? डेविस कप, इसको टेनिस का वर्ल्ड कप कहा जाता है। और दोस्तों इसका जो खिताब है ये जीता है किसने? कनाडा ने। डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विजय हजारे ट्रॉफी दो हज़ार बाईस किसने जीती? विजय हजारे ट्रॉफी, इसका संबंध किस खेल से है? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। तो विजय हजारे ट्रॉफी जो है इसका संबंध क्रिकेट से है और इसको जीता है सौराष्ट्र की टीम ने। C option is the right answer. Next and last हमारा क्वेश्चन है, सत्तरवीं मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता दो हज़ार इक्कीस का खिताब किसने जीता था? सत्तरवीं मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता, इसका जो आयोजन है ये दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में किया गया था। इसका जो खिताब है ये जीता था अपने देश की हरनाज कौर संधू ने। B option is the right answer. Important fact को हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो सत्तरवीं मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता जो है इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? इजराइल देश में। और इसमें जो अपने देश की हरनाज कौर संधू हैं उन्होंने खिताब जीता था और ये सत्तरवीं मिस यूनिवर्स बन गई थी। आप बात करते हैं दोस्तों उनहत्तरवीं मिस यूनिवर्स कौन बनी? तो ये बनी है एंड्रिया मेजा। ये कहाँ की है? मेक्सिको देश की है। आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो यू एस ए के फ्लोरिडा में किया गया था। और संस्करण कौन सा था? तो दोस्तों उनहत्तरवां संस्करण था। सभी फैक्ट आपको याद रखने हैं दोस्तों। नेक्स्ट एंड लास्ट हमारा चैलेंजिंग क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देना है। उससे पहले हम आपको फिर से याद दिलाना चाहते हैं, आपने अभी तक हमारी ई बुक को बाय नहीं किया है तो जल्दी से आप इस ई बुक को बाय कर लें, क्योंकि आपके एग्जाम बहुत ही ज़्यादा नज़दीक है, आपके पास समय बहुत कम है। इतने सारे वीडियोस को आप कैसे देखेंगे? क्विक एंड फास्ट रिवीजन करना चाहते हैं तो इस ई बुक को जल्दी से जल्दी बाय कर लें। ई बुक में जितने भी क्वेश्चन है विद एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में और डिटेल में आपके लिए प्रोवाइड किए गए हैं। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है पाँच हज़ार से ज़्यादा डिटेल एम सी क्यू आपको एक ही ई बुक में दिए गए हैं। पूरे साल के टॉपिक वाइज करंट अफेयर आपको इस ई बुक में प्रोवाइड किया गया है, तो इस ई बुक को अभी बाय कर लें। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Next and last challenging question है, इसका आंसर आप सभी को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देना है। अगर आपने वीडियो को बहुत ही अच्छे से देखा है तो इसका आंसर आप सभी को पता होगा। क्वेश्चन है, इकहत्तरवीं मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता दो हज़ार बाईस का खिताब किसने जीता? चार ऑप्शन दिए गए हैं और मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता दो हज़ार बाईस के बारे में आप डिटेल भी लिखेंगे कि ये जो प्रतियोगिता है इसका आयोजन कहाँ पर किया गया, कब किया गया है। साथ में ही कमेंट सेक्शन में ये भी कमेंट करें कि अपने देश से अब तक कौन कौन मिस यूनिवर्स बन चुकी हैं। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, आपके भाई बहन दोस्त भी इस वीडियो का फायदा उठा सकें इसलिए वीडियो को शेयर कर दें। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, न्यू स्टूडेंट हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस के जो नोटिफिकेशन है वो टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। इसी प्रकार के मोर इन्फॉर्मेटिव और यूजफुल वीडियोस देखने के लिए, जी के के करंट अफेयर्स के, साइंस के वीडियोस के देखने के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को ज़रूर विजिट करें। या फिर दोस्तों अभी आपको स्क्रीन पर तीन मोस्ट यूजफुल वीडियो देख रहे होंगे, इन वीडियो को भी देख लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।